जय हिंद, जय भारत, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। मैं अमित कुमार और आप सभी का स्वागत है TGB MEDIA में। आज हम आए हैं चिरमिरी और हमारे बीच उपस्थित हैं जिला के महामंत्री ओम प्रकाश गुप्ता बड़कू भैया। सर्वप्रथम स्वागत है आपका।
नमस्कार, धन्यवाद।
सर, मेरा पहला क्वेश्चन आपसे ये रहेगा, 2013 की जो चुनाव हुई थी उसमें कांग्रेस की सरकार क्यों नहीं बन पाई?
देखिए, मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, 2013 में जो झीरम घाटी की जो घटना हुई और एक ऐतिहासिक घटना हो गई जिसमें हमारे कांग्रेस पार्टी के जितने भी वरिष्ठ नेता थे वो सब काल के गाल में समा गए और उसी दरमियान चुनाव था।
जी। जी। जी।
अगर हमारी कांग्रेस पार्टी के शीर्ष नेता या राष्ट्रपति शासन लगा देते या राष्ट्रपति शासन लगा नहीं, नहीं ये दुर्भाग्य के नहीं लग पाया, पर 2013 में अगर नए चेहरे से हम चुनाव में जाते, जो हमारे पास वर्तमान में विधायक थे उन विधायक विधायक के अलावा नए चेहरों को अगर हम टिकट देते तो हमारी सरकार अवश्य बनती और नए चेहरों को हम चुनाव नई नए चेहरों को हम चुनाव नहीं लड़ा पाए, नए विधायक को हम टिकट नहीं दे पाए, इससे हमारा नुकसान हुआ।
जी। जी।
मैं यह बताना चाहता हूँ मंच के माध्यम से कि फिर 2018 में सुनामी थी और सुनामी सुनामी में हम अड़सठ सीट जीत के आ गए, पर आज 2023 में ये समय की मांग है कि माननीय भूपेश बघेल बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, बहुत उम्दा कार्य कर रहे हैं, गरीब, कमज़ोर, असहाय, किसान, नौजवान सभी के लिए कार्य हो रहा है।
जी।
पर अगर 2023 में नए चेहरे को कम टिकट देते हैं तो हम ज़रूर वापस 75 पार सीट लेके आएँगे, अन्यथा हमें नुकसान होने की संभावना है।
अच्छा, जैसे सत्ता और संगठन में जो है तालमेल नहीं बन पा रही है, इससे कांग्रेस पार्टी जो है कमज़ोर हुई है, इसमें आपकी क्या राय है?
देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, सत्ता और संगठन की जो बात है, आपका बहुत अच्छा प्रश्न था।
जी।
जहाँ जहाँ के विधायक संगठन से चुनाव लड़े हैं, संगठन को साथ लेकर चुनाव लड़े हैं, और चाहे छोटा चुनाव हो या बड़ा चुनाव हो, अगर संगठन के साथ हम चुनाव लड़े हैं तो हम अक्सर देखा गया है कि हम चुनाव में सफलता पाए हैं।
जी। जी।
पर जहाँ के जो विधायक 2018 में चुनाव लड़े हैं, जो अचानक प्रकट हुए और सुनामी में चुनाव जीत गए, पर संगठन को महत्व उन्होंने नहीं दिया।
जी। जी। जी जी।
जिस जिस विधानसभा में संगठन को महत्व नहीं दिया गया है, वहाँ वहाँ हमारी कांग्रेस कमज़ोर होती दिख रही है। कारण कि जो विधायक चुनाव 18 में जीत के आ गए, उन आए हैं, उनको संगठन का अनुभव नहीं है और वो अनुभव नहीं होने से हम नुकसान में जा सकते हैं। ये हमारा 25 साल का अनुभव है। संगठन के बिना चुनाव नहीं जीता जा सकता है। छत्तीसगढ़ में हमारे कांग्रेस में कई ऐसे विधायक हैं जो संगठन से इतर चल रहे हैं, जिससे पार्टी को नुकसान की संभावना बनी हुई है और बहुत बड़ा डर है।
अच्छा सर, जैसे बेरोजगारी और महँगाई बढ़ रही तो इसमें आपकी क्या राय है?
देखिए, चिरमिरी एक कोल माइंस क्षेत्र है, मनेन्द्रगढ़ व्यवसायिक क्षेत्र है और खड़गवां ग्रामीण क्षेत्र जो है वो किसानों का एरिया है।
जी।
चिरमिरी में हमेशा आ, से देखा गया है कि यहाँ पर जो काली के जो कामगार होते हैं वो नौकरी के भरोसे ही रहते थे, रहते हैं और है, आज भी है।
जी।
सरकार आने के बाद, सरकार आने के बाद कुछ खदानें खुली, पर बहुत से खदानें ऐसी हैं जो आज भी प्रचुर मात्रा में कोयले का भंडार है, पर खदानें नहीं खुल पा रही हैं।
जी।
तो हम आने वाले समय में, हम आने वाले समय में जो सेंट्रल गवर्नमेंट खदानों को जो लीज में दिया गया है और उस एरिया का कोयले का उत्खनन हो गया है, तो उस एरिया को खाली करा करके हम कोयले का उत्खनन कराएँगे, क्योंकि आज भी प्रचुर मात्रा में हमारे चिरमिरी क्षेत्र में कोयला है।
जी।
दूसरी बात आपको बताना चाहता हूँ कि हम नल, नाली, रोड, पानी, बिजली, सड़क से ऊपर, सड़क से ऊपर उठ करके हम आपको बताना चाहते हैं, ये बताना चाहते हैं कि कोयले से लगा सह उद्योग एक हमारा ड्रीम प्रोजेक्ट है।
जी। जी।
मैं आपको बता दूं, मनेन्द्रगढ़ विधानसभा से मैं आता हूं और मनेन्द्रगढ़ विधानसभा के लिए मेरा एक ड्रीम प्रोजेक्ट ये है कि कोयले से लद, से कोयले से जो लगा हुआ उद्योग है, इसको बोलते हैं एल्युमिनियम प्लांट।
जी।
उत्तर प्रदेश के रेणुकूट के तर्ज में यहाँ पर हम एक एल्युमिनियम प्लांट गाड़ सकते हैं, डाल सकते हैं। और इस एल्युमिनियम प्लांट में हमें बॉक्साइट की ज़रूरत पड़ती है जो 100 किलोमीटर दूर से आ जाएगा, अमरकंटक, कोरबा और अपना सामरी, अमरकंटक, कोयल और सामरी से जो कच्चा माल आएगा ये है।
जी।
और हमारे जस्ट बगल में, हमारे जस्ट बगल में कोयले का भंडार है, हमको आराम से कच्चा माल में बॉक्साइट मिल जाएगा, हमको कोयला मिल जाएगा, बगल में हमारे पास हसदेव नदी है, वहाँ से पानी मिल जाएगा, रेलवे का पर्याप्त साधन है। उसके बाद हमारे पास राजस्व की बहुत सारी भूमि है जहाँ पर उद्योग लगा सकते हैं। और उसके बाद आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि जो हमारे युवा साथी, युवा बच्चे हैं, जो हमारे पढ़ लिख के बच्चे तैयार हो गए हैं, जो यहाँ से नौकरी के लिए पलायन करते हैं, दिल्ली, बम्बई, बेंगलोर कहीं जाते हैं और बेचारों को कम पेमेंट में काम करना पड़ता है, वो वहाँ नहीं जाएंगे, वो उद्योग यहाँ स्थापित हो जाएगा।
जी। जी।
तो इन बच्चों को भी यहाँ पर नौकरी मिलेगी। लगभग लगभग बारह हज़ार लोगों को नौकरी मिलेगी और लगभग लगभग छत्तीस हज़ार लोगों को अप्रत्यक्ष लाभ होगा। और ये प्रोजेक्ट स्थापित कोई भी प्राइवेट कंपनी कर सकती है, जैसे प्राइवेट कंपनी रेणुकूट उत्तर प्रदेश में किया गया है बिरला द्वारा या रेंड बाँध जो लगाया गया उन्हीं के, उन्हीं कंपनी की कोलैबोरेशन करके किया गया है। आज वो सालों साल से चल रहा है और ये उद्योग लगाने से युवाओं को रोज़गार मिलेगा और स्थायित्व बना रहेगा। यहाँ से लोग विस्थापित नहीं होंगे और यहाँ से लोग पलायन नहीं करेंगे।
अच्छा, लगातार जैसे बीजेपी भाजपा की सरकार जो है गंभीर आप आरोप लगा रही, इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी कोई काम करती नहीं है। ऐसा देखा गया है कि ये आरोप मरती है और आज ये पंद्रह साल शासन किए, इनके शासन में क्या नहीं हुआ। गर्भाशय कांड हुआ, बयालीस सौ करोड़ का शराब घोटाला हुआ, डीजल के बारे में आप सुनेंगे कि डीजल अब खाड़ी से नहीं आएगा, बाड़ी से आएगा। हजारों करोड़ रुपए का घोटाला रमन सिंह ने इस डीजल के नाम से कर दिया। ये अपनी बात नहीं बताते हैं। इन्होंने पंद्रह साल में ऐसा कोई कार्य नहीं किया कि छत्तीसगढ़ विकास के रास्ते में बहुत तेज़ी से आगे बढ़े। आज मैं बात करता हूँ भारतीय जनता पार्टी की। हमारे मनेन्द्रगढ़ विधानसभा को उन्होंने कहा कि हम गोद लेंगे, बंजी बुदेली में एक ग्राम है, वहाँ पर हम पावर प्लांट डालेंगे, पर ऐसा कुछ हो नहीं सका। आज तक वो पावर प्लांट नहीं लगा और उल्टा हमको गोद में बैठा करके हमारे पीठ पीछे में छुरा भोंक दिए। तो ये काम कुछ करते नहीं हैं और हमारी भूपेश सरकार, माननीय डॉक्टर चरणदास महंत की सरकार, टी एस सिंहदेव की सरकार, ये तीनों मिलकर के छत्तीसगढ़ को उत्तरोत्तर आगे ले जा रहे हैं। और जब से भूपेश बघेल माननीय मुख्यमंत्री बने हैं तब से इस क्षेत्र का बहुत विकास हुआ है, पूरे छत्तीसगढ़ का विकास हुआ है। और मैं आपको तो ये भी मंच के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि आज ग्रामीण में जो किसान माला माल हो गए हैं, पूरे भारत में बारह सौ रुपये कुंटल में धान खरीदी की जा रही है। आज हमारी कांग्रेस की सरकार अट्ठाईस सौ रुपये कुंटल में धान खरीदी करने के लिए तैयार है। हमारा किसान माला माल हो रहा, हर किसान के घर में आज बच्चे रोजगार हो गए हैं। लोग अपने एक किसान अपने बच्चों को पढ़ा लिखा करके इंजीनियर डॉक्टर बना दे रहा है। हर किसान के घर में ट्रैक्टर आ जा रहा है। तो आज हम, हमारी सरकार जो पंद्रह साल में भारतीय जनता पार्टी की सरकार काम नहीं कर पाई, वो साढ़े चार वर्षों में, दो वर्ष आप कोरोना काल के निकाल दीजिए, बचा ढाई वर्षों में ऐतिहासिक काम की है। और आज छत्तीसगढ़ का हर नागरिक सुखमय जीवन जी रहा है। और आ, जल जंगल जमीन आदिवासी की बात करें तो आदिवासी लोग भी बहुत पर्याप्त मात्रा में जंगल का जो महुआ है, तेंदू पत्ता है, लाख है, इस सबको बेच करके मजबूत हो रहा है। युवाओं को आज भूपेश सरकार पच्चीस सौ रुपये बेरोजगारी भत्ता दे रही है। हमारी इक्यावन योजनाएँ चल रही है, जो इस योजनाओं में हर किसी को कहीं न कहीं से, कहीं न कहीं से लाभ मिल रहा है। आज कॉलेज की बात करते हैं, हम हर बच्चा को फ्री में हम शिक्षा दे रहे हैं। आज हम बात करते हैं आत्मानंद विश्वविद्यालय की बात करते हैं, आत्मानंद स्कूल की बात करते हैं, बच्चों को खाना पीना, पढ़ाई लिखाई, उसके बाद अच्छा एक रूम, अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर दे करके बच्चे इंग्लिश पढ़ रहे हैं। तो जो काम भारतीय जनता पार्टी नहीं कर पाई है, वो कांग्रेस कोरोना को हटाकर बात करें, ढाई साल में जो काम हम कर दिखाए हैं, इससे भारतीय जनता पार्टी को हजम नहीं हो रहा है। एक तरफ से कहा गया कि हमारे विकास कार्यों को देख करके वो जल रहे हैं और झूठ मूठ का आरोप लगा रहे हैं, और उनके आरोप को मैं उनके हर आरोप को मैं खंडित करता हूँ, खंड, उनका खंडन करता हूँ।
अच्छा, अभी नवनियुक्त आपके जो प्रदेश अध्यक्ष हैं बैज जी, उनका कहना ये था कि पंद्रह साल जो है भाजपा की सरकार ने सिर्फ चावल और नमक पे निकाल दिया, इसमें आपकी क्या राय है?
देखिए क्या है, मैं आपको बता दूँ कि भारतीय जनता पार्टी के जो प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी हैं, हमारे जीएसटी के पैसा हमको दे नहीं रहे हैं।
जी।
हमारे जीएसटी के पैसा रोक करके हमारे विकास में बाधक बन रहे हैं। बात करता हूँ चावल की, पाँच किलो चावल दे करके गरीब कमज़ोर जनता को बीपीएल कार्ड से पाँच किलो चावल दे करके उससे किस रूप में टैक्स ले रहे हैं। आज डीजल की बात करते हैं सौ पार, पेट्रोल की बात करते हैं सौ पार, गैस जो कांग्रेस पार्टी के राज में चार सौ रुपये था, आज साढ़े बारह सौ रुपये गैस मिल रहा है।
जी।
आपको पाँच किलो चावल दे करके और ठगा जा रहा है। चार सौ का गैस आपसे बारह सौ के मूल्य में आपसे वसूला जा रहा है। पचास रुपये साठ रुपये का डीजल पेट्रोल सौ रुपये में वसूला जा रहा है।
जी।
तो आपको क्यों लोग लुभावन वादे सपने दिखा करके आपके साथ अन्याय किया जा रहा है। और आप सुबह से जब उठते हैं और रात तक आप किसी भी विभिन्न मापदंडों में केंद्र की सरकार को आप टैक्स दे रहे हैं, जीएसटी दे रहे हैं, और जीएसटी से आज हर छोटा व्यापारी का कारोबारी आम आदमी बहुत परेशान है और आम आदमी का बजट गड़बड़ा चुका है। और कहावत है कि सैया कमात हैं, सैया कमात हैं, उसके बाद भी महँगाई डायन महँगाई डायन खाए जाते हैं।
महँगाई डाइन खाए खाए जाते।
ये एक अच्छा मैं बोल अच्छे से नहीं पाया, फिर भी आप समझ गए। तो ये स्थिति है और भारतीय जनता पार्टी को कुछ करना नहीं है, जो काम करता है उसको उसका टांग खींचना, पैर खींचना है। मैं धन्यवाद देता हूँ भूपेश सरकार को, उन्होंने साढ़े चार साल में बहुत काम किया है और दोबारा फिर हमारी कांग्रेस की सरकार बन रही है। हम पचहत्तर पार ला रहे हैं। पर इस मंच के माध्यम से माननीय भूपेश बघेल जी को, माननीय चरणदास जी महंत जी से मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि सरकार तो हमारी बन रही है, सत्तर परसेंट जो ग्रामीण क्षेत्र में हमारी आबादी है वो सब लोग संतुष्ट हैं, शहरी क्षेत्र के भी लोग संतुष्ट हैं, हर वोटर मतदाता संतुष्ट है।
जी।
पर जो लोग जो लोग इस नब्बे विधानसभा में जो अचानक ऊपर ऊपर से स्वीप किए हैं या जिसको अनुभव नहीं है या जो लोग, जो विधायक जीत नहीं सकते हैं, अगर उनको टिकट दिया जाएगा तो हमारा समीकरण बिगड़ेगा, हम नुकसान में जाएँगे। इसलिए मैं निवेदन करना चाहता हूँ माननीय मुख्यमंत्री जी से कि जो जीताऊ कैंडिडेट हो, जो जीतने वाला विधायक हो, उसी को टिकट दिया जाए ताकि हमारी सरकार बन जाए, क्योंकि टिकट कटेगी तभी सरकार बनेगी, टिकट नहीं चलेगी, नहीं कटेगी तो सरकार बनना में बहुत बहुत तकलीफ है। जिस तरह 2013 में हम धोखा खाए हैं टिकट नहीं काट के, तो हम चाहते हैं 2023 में हम धोखा न खाएं और टिकट काटें। जो कैंडिडेट चुनाव नहीं जीत जीत सकता, उसका जो विधायक चुनाव नहीं जीत सकता है, उसका टिकट काट करके हम सरकार बना लें।
जी।
तो हमारी सरकार बन जाएगी तो हम कहीं भी किसी को भी एडजस्ट कर लेंगे, कहीं भी किसी को पद दे सकते हैं। तो टिकट जब घटाएंगे, काटेंगे तो हमारी सरकार बनना तय है।
अच्छा जी सर, जैसे आगामी चुनाव है तो इसमें आपका कैसे सहयोग रहेगा इस विधानसभा के लिए?
देखिए, मैं एक सामाजिक आदमी हूँ, मैं कोई राजनीतिक व्यक्ति नहीं हूँ।
जी।
मैं विभिन्न पदों में रहा, मैं लायंस क्लब में तीन साल अध्यक्ष था, जिला कोषाध्यक्ष कांग्रेस में था, अभी महामंत्री कांग्रेस में हूँ और मैं एक सामाजिक कार्य करता हूँ।
जी।
साढ़े सत्रह साल से मैं गरीबों को सेवा कर रहा हूँ। कंबल की, मुझे इस क्षेत्र में कंबल वाले बाबा के नाम से जानते हैं।
जी जी।
पूरे संभाग में अगर मुझे बड़कू भाई ओम प्रकाश के नाम से पूछा जाएगा तो बोलेंगे नहीं, बड़कू भाई और कंबल वाले बाबा को हम जानते हैं।
जी।
तो मैं हर साल ढाई महीना ठंड के समय कंबल की सेवा देता हूँ। उसके बाद एक बहुत बड़ा मैं युवाओं के लिए खेल क्रिकेट का टूर्नामेंट करवाया, जिसमें माननीय चरणदास महंत, ज्योत्सना महंत, अमरजीत भगत हेलीकॉप्टर से आए और ऐतिहासिक कार्यक्रम खेल खेल का, क्रिकेट का रहा।
जी।
इक्यासी हज़ार रुपये प्रथम इनाम, दूसरी इनाम इकतालीस हज़ार रुपया।
जी।
बड़ी अच्छी व्यवस्था से वो हमारा टूर्नामेंट सफल हुआ। युवाओं को खेल का जो कोरोना काल में जो दूरियां बढ़ गई थी वो खेल के माध्यम से लोग नज़दीक आए और सफल टूर्नामेंट का कार्यक्रम इस संभाग में हुआ। इसके लिए मैं धन्यवाद देता हूँ हमारे मुख्यमंत्री चरणदास जी महंत जी को, माननीय जो कोरबा सांसद ज्योत्सना महंत जी को।
जी।
ये खेल का कार्यक्रम अच्छा हुआ। उसके बाद मैं तरह तरह के सामाजिक कार्य करता रहता हूँ, चाहे वो रोज़ा इफ्तार की पार्टी हो, चाहे किसी के यहाँ शादी ब्याह में मदद करने की ज़रूरत हो, किसी को एम्स हॉस्पिटल भेजना हो, किसी को डीके हॉस्पिटल भेजना हो, अन्य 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 कई, क्योंकि शुरू से मैं सामाजिक संस्थाओं से जुड़ा था। लायंस क्लब का अध्यक्ष होने से, रोटरी क्लब का मैं सदस्य होने से मुझे सामाजिक सेवा करने का एक शौक सा है, मुझे एक आदत सी है कि मैं जब तक दिन में कुछ समाज सेवा ना करूं तब तक मुझे नींद नहीं आती है।
तो मैं सामाजिक आदमी हूँ और पार्टी सर्वे करा रही है। इस सर्वे में मेरा नाम सबसे प्रथम है। अगर पार्टी मुझे टिकट देती है तो मैं मनेन्द्रगढ़ विधानसभा, मैं मनेन्द्रगढ़ विधानसभा को जीतकर पार्टी की झोली में दूँगा और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार पुनः बनेगी। और अगर टिकट मुझे नहीं मिलता है या किसी अन्य को मिलता है तो ये गारंटी नहीं कि सीट निकल पाई। वर्तमान में जो विधायक हैं वो विधायक से लोग बहुत नाराज़ हैं, चाहे वो किसान हो, नौजवान हो, व्यापारी हो, कारोबारी हो।
जी।
तो वर्तमान की जो स्थिति को देखते हुए मैं ये चाहता हूँ, मैं मांग करता हूँ कि टिकट को बदला जाए ताकि नए विधायक लोगों को टिकट मिले, ताकि उनकी अच्छी छवि वालों को टिकट मिलने से उनकी छवि साथ में माननीय भूपेश बघेल जी की छवि दोनों को मिला करके एक एक दो ना होकर एक एक ग्यारह हो जाएँगे और हम ज़्यादा से ज़्यादा सीट जीत करके पुनः सरकार बनाएँगे और छत्तीसगढ़ में पुनः कांग्रेस की सरकार स्थापित होगी।
जी, आपका जो राजनीति सफ़र है वो कहाँ से चालू हुआ, कहाँ से प्रारंभ किया आपने?
देखिए अमित जी, ये भी आपको बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
जी सर।
मैं मेरा राजनीतिक जीवन डॉक्टर माननीय चरणदास महंत से शुरुआत हुआ।
जी।
मेरे नेता शुरू से चरणदास महंत जी थे और उन्हीं के आशीर्वाद से मैं राजनीति में उत्तरोत्तर आगे बढ़ा हूँ और आ, आगे भी मैं ये मानता हूँ और ये जानता हूँ, ये समझता हूँ, मैं कोई भी काम उनसे बिना पूछे नहीं करता हूँ और उनका सदैव मेरे ऊपर आशीर्वाद था, है और बना रहेगा, क्योंकि महंत जी एक सहज, सत्य, सनातन विचार वाले व्यक्ति हैं और निर्विवाद व्यक्ति हैं।
जी। जी।
और हमेशा मैं महंत जी से, जब जब महंत जी से मिलता हूँ, जब जब महंत जी से मिलता हूँ, उनसे मैं हर समय कुछ न कुछ सीखता हूँ।
जी।
वही मेरे बड़े भाई हैं, वही मेरे पिता हैं, वही मेरे सब कुछ हैं और उनके साथ राजनीति करने में मुझे एक अलग आनंद है और हमेशा मैं उनकी, उनसे सीख करके मैं जो जो चीज़ उनसे सीखा हूँ, मैंने हमेशा अपने को आ, स, आ, बहुत तेज़ी से अपने को सफलता के राह पे पाया है।
अच्छा सर, जैसे इससे पहले टिकट का बात हो रही थी, तो जैसे आपको यहाँ का टिकट मिल जाता है, आप विधायक बन भी जाते हैं, तो सर्वप्रथम आपका कार्य क्या रहेगा इस विधानसभा क्षेत्र के लिए?
देखिए, मैं तो आपको बताया, मैं मेरा सर्वप्रथम अगर मैं विधानसभा चुनाव जीतता हूँ तो मेरा चिरमिरी मनेन्द्रगढ़ की जो दूरी है सत्रह किलोमीटर की, तो मैं उस दूरी को ऐसा प्रयास करूँगा कि जो जिगजग रोड है उसको कैसे सीधा करके मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी की दूरियाँ कुछ किलोमीटर कम कर सकूँ, जिससे उस चिरमिरी मनेन्द्रगढ़ के बीच में आबादी की बसाहट हो जाए और जो वहाँ के गरीब आदिवासी है उनको गवर्नमेंट के तरफ से अच्छा मुआवजा मिल जाए और तो वो भी पक्का मकान बना लेंगे और उनके पक्का मकान बनने से मार्केट में पैसा सर्कुलेट होगा और दूरियाँ जो रोड टेढ़ा मेढ़ा है, जिगजग है, रोड जब सीधा हो जाएगा तो दूरियाँ कुछ कम हो जाएँगी तो बसाहट हो जाएगा।
जी। जी। जी।
तो पहला मेरा ड्रीम सपना ये है कि जो दूरियों को कम करने के लिए मैं ऐसा प्रयास करूँगा कुछ दूरी कम हो ताकि बसाहट बस जाए। दूसरा मेरा यहाँ पर सबसे बड़ा ड्रीम प्रोजेक्ट है कि यहाँ पर एक मैं एल्युमिनियम प्लांट लगाऊँ जिसमें बारह हज़ार लोगों को नौकरी मिलेगी और कम से कम साठ हज़ार रुपये प्रत्येक युवाओं बच्चों का पेमेंट होगा और लगभग छत्तीस हज़ार लोगों को अप्रत्यक्ष लाभ होगा। और जो उद्योग मैं डालूँगा या प्रयास करूँगा एल्युमिनियम प्लांट, वो कोयले का ही एक सह उद्योग है।
जी।
उस उस उद्योग में कोयले की मात्रा ज़्यादा लगती है, तो जितना हमारे खदान से कोयले का उत्पादन होगा वो कोयले का उत्पादन हमारा एल्युमिनियम प्लांट में पूरा उपयोग हो जाएगा। तो कोयले को बाहर भेजना भी नहीं पड़ेगा। और कोयले का उत्पादन बढ़ाने के लिए सर यहाँ की जो माइंस है और जो जीएम है वो प्रयास करेंगे कि हम उत्पादन करेंगे, हमारे यहाँ एल्युमिनियम प्लांट में खपत हो जाएगा।
जी।
तो जब ये हमारा एल्युमिनियम प्लांट यहाँ खुल जाएगा तो ज़रूर यहाँ की बेरोज़गारी दूर होगी, युवाओं को रोज़गार मिला मिल जाएगा। और जो हमारे युवा भाई हैं वो चिरमिरी शहर से न तो पलायन करेंगे और चिरमिरी शहर यहाँ पर बचा रह जाएगा। और ये भी मांग करता हूँ कि जो कोल इंडिया की जो मकानें हैं, जिस कोल इंडिया के मकान में लोग यहाँ पर पचास साठ साठ साल सत्तर साल से रह रहे हैं, तो वो मकान मैं उनको वापस दिलवा दूँगा बहुत कम दरों में।
जी।
जिस तरह भिलाई स्टील प्लांट में उन्नीस सौ संतानवे में वहाँ के जो कामगार रहते थे तो SAIL steel authority of India limited ने उस मकान को उसी कामगार को दे दिया। मैं भी वही करूँगा ताकि लोग यहाँ से विस्थापित न हो और पलायन न करें। ये मकान उनको बहुत कम दरों में दिला दूँगा तो यहाँ की बसाहट स्थायी हो जाएगी और यहाँ के लोग कहीं जाएंगे नहीं, तो इस शहर उजड़ने से बच जाएगा।
जी। जी धन्यवाद सर, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो साथियों, हमारे बीच थे चिरमिरी से ओम प्रकाश गुप्ता बड़कू भैया जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर। और ऐसे ही खबर और ऐसे ही न्यूज़ के लिए बने रहें TGB MEDIA के साथ। मैं अमित कुमार, धन्यवाद।